हेलो दोस्तों, ये फूल गोभी और ये तो आपको पता ही है कि इस समय जो इसका रेट है बहुत ही डाउन हो गया है। तो इसे क्यों ना हम स्टोर करके रख लें ताकि जब भी हमारा हमारा इच्छा हो तो इसका सब्जी बनाकर, भुजिया बनाकर, जैसे भी आप चाहें खाया जाए इसे। तो इसको स्टोर करने का जो तरीका है, सबसे पहले इसके पीछे का जो ये डंडी है इसे हटा लेंगे। इसे हटाने के बाद इस तरह से जैसे आप सब्जी बनाते हैं एक एक फूल को अलग अलग करके इस तरह से इसका टुकड़ा कर लेंगे। ऐसे। ठीक उतना ही बड़ा टुकड़ा जितना कि हम सब्जी बनाते हैं। इसके बाद इसे क्या करना है, इस तरह से टुकड़ा करके इसके बाद आपको लेना है एक चम्मच चूना, खाने वाला जो चूना होता है, तो ये खाने वाला चूना एक चम्मच हमें पानी में घोल लेना है। इससे क्या होगा कि आपका फूल जो है खराब नहीं होगा। और एक बात का और ख्याल रखें कि आप जब भी ये सुखाने के लिए फूल खरीदें, फूल गोभी, तो मौसम का भी ख्याल रखें, ऐसा ना हो कुहेसा लगा हो या फिर बादल हो, मौसम बिल्कुल साफ हो तभी ये। और इसके बाद इसे हम डाल देंगे और इसे छोड़ देंगे चार से पाँच घंटा के लिए। चार पाँच घंटे के बाद इसे हम निकालेंगे। तो देखिए हमारा ये पाँच घंटा हो चुका है, अब इसे हम निकाल लेंगे।
और इसके बाद इसको रखेंगे धूप में। तो इसे हम धूप में सुखा लेंगे अच्छी तरह से। तो ये देखिए, चार से पाँच दिन हो चुका है इसको और ये सूख रहा है, लेकिन इसे और भी अच्छी तरह से सुखाएँगे हम। इसको इतना सुखा देना है कि इसे मोड़ने के बाद ये टूट जाए। ऐसे करने के बाद ये टूट जाए बिल्कुल, और सूखा हुआ इतना हो कि इसमें नमी बिल्कुल ना हो। और जितना आप इसे पैक करके रखें उतना ज़्यादा दिन तक ये स्टोर रखा जा सकता है। तो ये तरीका है, इस तरीके से आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं जब तक चाहें, जितने दिनों के लिए चाहें। वीडियो देखने के लिए थैंक यू.